मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी अकबर और बीरबल की कहानी बुद्धी से भरा घड़ा। एक बार की बात है, राजा अकबर वो उनके प्रिय बीरबल के बीच कुछ मनमुटाव हो गया। इसके चलते राजा ने बीरबल को राजय से दूर जाने की सजा दे दी। इस परिस्थिती में भी बीरबल ने हार न मानी और उन्होंने अन्य गाउँ जाकर वेश बदल कर खेती करना शुरू किया। अब वह एक किसान के रूप में अपना जीवन गुजारने लगे। शुरू में तो राजा अकबर के लिए सब कुछ सामान निसा था। लेकिन कुछ ही दिन बीते थी कि राजा को अपनी गलती का एहसास होने लगा। वह अपनी दैनिक दिंचर्या में बीरबल को याद करने लगे थे। जब भी उनके समक्ष कोई मुश्किल परेशानी आती तो उन्हें बीरबल की कमी खूब खलती थी। एक दिन राजा अकबर से रहा न गया। उन्होंने अपने सेनापती को बुलाया और उन्हें बीरबल को धूंद लाने का आदेश दिया। राजा की आग्या अनुसार हर गाउ, हर गली में बीरबल की खोच शुरू की गई। सभी सेनिकों ने हर एक कोना चान मारा, लेकिन वे बीरबल को धूंद न सके। राजा को जब इस बात की जानकारी मिली तो वे बड़े निराश हुए अब बीरबल से मिलने की उनकी बेचैनी और बढ़ने लगी थी। अचानक राजा के मन में एक उपाय आया। उन्होंने आदेश दिया की सभी गाउं के मुखिया को संदेश भेजा जाए की उन सभी को एक बरतन के अंदर बुद्धी डाल कर राजा को भेजना होगा। जो यह सोचकर हैरान थी कि बुद्धी को किस तरह एक बरतन में भरा जाए। बुद्धी तो सभी के पास उपलब्ध थी लेकिन उसे किस तरह एक बरतन में डालना है। यह सोचकर सभी परेशानी में थे। ऐसा न कर पाने की अवस्था में उन्हें उसी बरतन को कीमती हीरे जे पहले तो किसी को भी इस बात का यकीन नहीं हुआ, लेकिन उनके पास बीरबल पर विश्वास करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। पुरा भर गया, बीरबल ने बेल को फल से अलग किया और उस बरतन को तर्बूस समेथ राजा के दर्बार में भिजवा दिया। कहानी से सीख, इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हर मुश्किल सवाल का कोई न कोई जवाब जरूर होता है। हमें केवल थोड़ा हट कर सोचने की जरूरत होती है। धन्यबाद दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपनी राइ कॉमेंट बॉक्स में लिखें।